नमस्ते, जय श्री राम। आर्या पाठशाला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का चलचित्र आईबी वैकेंसीज को लेकर है। अब तक तो बहुत चैनलों के माध्यम से आप लोगों को ये सूचना मिल चुकी होगी कि आईबी ने जो है वो नई वैकेंसीज निकाली हुई है, पर इसके पीछे सच्चाई क्या है और क्या सच में वैकेंसीज निकली है या नहीं निकली है, इस चलचित्र में हम पूरी बात करेंगे। लेकिन चलचित्र में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से कहना चाहती हूँ, मेरे चैनल में परीक्षा से संबंधित सारी जानकारी दी जाती है, इसलिए सबसे पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बगल में जो घंटी का आइकन है उसको दबा दीजिएगा ताकि प्रत्येक चलचित्र की सूचना आपको मिलती रहे। यहाँ पर हम आपको दिखाना चाहते हैं कुछ, ये पीआईबी की फैक्टर साइट है। यहाँ, यहाँ पर इन्होंने ये साफ-साफ कहा हुआ है कि जो भी रिक्रूटमेंट निकला हुआ है तो इन्होंने लिखा है कि this advertisement is fake, ठीक है। तो ये जो वैकेंसीज है ये नहीं निकली हुई है, जहाँ भी साइट पे इसको डाला गया है वो वहाँ पे फेक वैकेंसीज बनाई गई हैं। वो अभी सच में जो है वो सरकार की तरफ से ऐसी कोई वैकेंसीज नहीं निकली और इन्होंने साफ लिखा हुआ है the recruitment in IB is done through the UPSC and SSC and via all India recruitment examination for certain post, ठीक है। वैसे कभी-कभी आईबी जो है अपना खुद भी इसका एग्जाम कंडक्ट कराता है यूपीएससी और एसएससी के अलावा भी, ठीक है। तो ये जो है सत्य है। और लेकिन कई साइट्स पे इवन उस साइट्स को देख करके जो है बहुत सारे यूट्यूब चैनल ने फटाक से जो है जल्दी जल्दी बारह-बारह घंटे पहले जो उन्होंने डाल दिया कि देखिए पोस्ट निकली है, वैकेंसीज निकली हैं और इस तरीके से मतलब जो है बनाया। उनकी भी गलती नहीं क्योंकि कई साइट में ही कहीं झूठ लिखा हुआ है, उन्होंने वो जहाँ से फॉलो कर रहे होंगे वहाँ से उनको गलत मिला, ठीक है। लेकिन ये जो है ये झूठ है, वैकेंसीज अभी ऐसी सरकार की तरफ से नहीं आई है आईबी की, ठीक है। तो ये जो है अपने चलचित्र अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि उनको भी जो है ये सच्चाई जो है पता चल सके कि ये जो वैकेंसीज है अभी नहीं आई हुई है। और आप लोग भी एक काम ये किया करिए कि ठीक है जो बता रहे हैं वो तो सही है, वो देखो उनकी भी कहीं गलती नहीं है इतना, अ, क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा इंसान बिजी होता है, उसको बहुत सारे ये नहीं कि सिर्फ एक वीडियो ही बनाना है, उनके पास भी बहुत सारे काम होते हैं बेचारे, वो भी बहुत मेहनत करते हैं, तो उन्होंने भी देखा होगा और उसको बस डाल दिया होगा। लेकिन ये जो है सत्य नहीं है, इसलिए हम किसी यूट्यूब वाले को भी नहीं कोस सकते हैं, ठीक है। लेकिन अपनी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, कोसने वाले पचास खड़े हो जाएंगे लेकिन खुद अपनी जिम्मेदारी नहीं समझेंगे कि एक बार हम भी तो चेक कर ले कि क्या सच में ऐसा है, ठीक है। तो इसलिए दूसरों को कोसने से पहले स्वयं पे जो है अपनी गलतियां देखें। तो जो है अगर आप साइट पे जाकर देखोगे तो जो है वहां पर अभी जो ओरिजिनल साइट है जो पीआईबी की, वहां पर अभी ऐसी वैकेंसीज कोई नहीं आई हुई है, ठीक है। तो ये था मेरा पूरा चलचित्र। मिलते हैं अगले वीडियो में। लेकिन हाँ, ये जो चलचित्र है इसको अपने, अपने दोस्तों में बांटना मत भूलेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। सनातन ही सत्य है।